नमस्कार दोस्तों, अगर आपको याद हो 2015 में भारत और जापान के बीच में एक एग्रीमेंट साइन किया गया था और इसमें यह बोला गया कि अहमदाबाद से मुंबई के बीच में bullet train चलाई जाएगी। अब ये जो bullet train है दोस्तों, इसको अलग-अलग फेज वाइज जो है कॉन्ट्रैक्ट दिया जा रहा है इसको कंस्ट्रक्ट करने के लिए। तो यहां पर जो एक सबसे बड़ा कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है अभी तक का, इनफैक्ट आप कह सकते हो कि भारत के इतिहास में अभी तक 25,000 करोड़ रुपए का किसी को भी कॉन्ट्रैक्ट नहीं दिया गया था, लेकिन फाइनली ये जो कॉन्ट्रैक्ट है इसको L&T ने जीत लिया है। तो इसके बारे में तो मैं आपको बताऊंगा ही, लेकिन उसके पहले थोड़ी सी लोकेशन बता देता हूं दोस्तों। यहां पर सबसे पहले आप देख सकते हो जो साबरमती है अहमदाबाद में, वहां से ये bullet train स्टार्ट होगा और ये बेसिकली जो वडोदरा हो गया, यहां पर सूरत है, वापी है, जो गुजरात में सबसे आखिरी स्टेशन है वो आपका वापी होगा। इसके बाद फाइनली जाकर मुंबई के अंदर जो बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स है वहां तक ये करीब 500 किलोमीटर की दूरी तय करेगा bullet train. और बताया जा रहा है कि विद इन 2 आवर्स के अंदर ये जो bullet train है वो पूरा डिस्टेंस कवर कर लेगा। और आगे का ये प्लान है कि एक बार ये चीज स्टार्ट हो गया भारत के अंदर, टेक्नोलॉजिकल ट्रांसफर आ गया, इसकी वजह से जिस तरह से आपने गोल्डन क्वाड्रिलेटरल के बारे में सुना है, जैसे कि न्यू दिल्ली से लेकर मुंबई, फिर यहां पर चेन्नई और यहां पर कोलकाता और फिर न्यू दिल्ली, तो ये जो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल है इसी प्रकार से डायमंड क्वाड्रिलेटरल बनाने की कोशिश की जाएगी ताकि ये सारे जो जगह है, चार मेन इंपॉर्टेंट सिटीज हैं हमारे देश के, इसको एक तरह से bullet train से कनेक्ट किया जा सके। तो यहां पर इस वीडियो में हम जानेंगे दोस्तों कि ये जो पूरा बिडिंग हुआ था ये किस प्रकार से हुआ, L&T को ही ये क्यों यहां पर मिला। और यहां पर मैं एक इंपॉर्टेंट चीज आपको बता दूं कि ऐसा देखा जा रहा है कि मिनिमम 2 साल का इसमें डिले हो गया है, क्योंकि पहले बताया गया था कि 2022 तक, दैट is जब 75 वर्ष पूरे हो जाएंगे हमारे देश के, तब ये पूरा जो bullet train का प्रोजेक्ट है अहमदाबाद से मुंबई के बीच में ये कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन अभी के लिए आप मान के चलिए कि मिनिमम 2 साल के लिए तो ये डिले हो ही गया है। इसके बारे में भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए, मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो पूरा प्रोजेक्ट है अहमदाबाद से मुंबई तक का जो bullet train यहां से यहां तक बनाया जाएगा, इसके लिए एक अलग से कॉर्पोरेशन का गठन किया गया था 2016 में। यह आपको पता होना चाहिए exam पॉइंट ऑफ व्यू से, और इसका नाम है national high speed rail corporation limited, NHSRCL। इसको 12 फरवरी 2016 में बनाया गया अंडर कंपनीज एक्ट 2013। और इसका जो मेन ऑब्जेक्ट था कि ये जो पूरा हाई स्पीड रेल कॉरिडोर है अहमदाबाद से लेकर मुंबई तक, इसमें जितने भी काम है, फाइनेंस से लेकर कंस्ट्रक्शन से लेकर मेंटेनेंस से लेकर हर एक चीज ये जो कॉर्पोरेशन है उसको देखेगी। अब इस कॉर्पोरेशन के अंदर कौन-कौन लोग शामिल हैं, तो आपको याद रखना है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट की रेलवे मिनिस्ट्री है वो इसके अंदर शामिल है, और जो दो राज्य सरकार हैं दैट इज गुजरात और महाराष्ट्र, वो दोनों इसके अंदर शामिल हैं। इसको आप यहां पर और अच्छे से देख सकते हैं दोस्तों, यहां पर साबरमती से ये स्टार्ट होगा और ये आएगा आपका बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स तक, और यहां पर टोटल बताया जा रहा है करीब 508 किलोमीटर का ये पूरा कॉरिडोर होगा और 12 स्टेशन होंगे, सभी के नाम आप यहां पर देख सकते हो। और जैसा मैंने बताया कि अहमदाबाद का जो लास्ट स्टेशन, ये गुजरात का लास्ट स्टेशन है वो है आपका वापी, इसके बाद ये महाराष्ट्र के अंदर एंटर कर जाएगा। तो यहां पर सबसे बड़ा जो हिस्सा है दोस्तों वो गुजरात का ही है, आप देख सकते हैं। इसमें मैक्सिमम स्पीड बताई जा रही है कि 320 किलोमीटर की हो सकती है और टोटल टाइम मैंने आपको बता ही दिया दो, दो, टू आवर्स के अंदर कंप्लीट किया जा सकता है। अब ये जो प्रोजेक्ट है दोस्तों इसको ध्यान रखना, M A H S R bullet train project भी कहते हैं, क्योंकि एम से है Maharashtra, Ahmedabad, sorry Mumbai Ahmedabad high speed rail bullet train project भी इसको कहा जाता है। अगर महाराष्ट्र के अंदर अगर इसका हिस्सा देखें दोस्तों तो करीब 155 किलोमीटर का आता है। इवन जो यूनियन टेरिटरी है दादर एंड नागर हवेली, उसमें याद रखिएगा 4.3 किलोमीटर जो है इस पर्टिकुलर यूनियन टेरिटरी का भी है। और गुजरात में सबसे बड़ा हिस्सा है दैट इज 348 किलोमीटर। अब इसका पूरे प्रोजेक्ट का जो अनुमान लगाया गया है कॉस्टिंग का, वो बताया जा रहा है अराउंड 1.08 लाख करोड़। बहुत बड़ी संख्या है, 1 लाख करोड़ एक सिंगल प्रोजेक्ट के लिए यहां पर लगाना। और इसके लिए यहां पर जो जापान की जापान इंटरनेशनल कॉर्पोरेशन एजेंसी है वो यहां पर फंडिंग करेगी और बहुत कम ब्याज दर पर फंडिंग किया जाएगा। आई थिंक इट वाज, ये तय किया गया था कि 0.15% इसके हिसाब से कुछ यहां पर तय किया, मतलब बहुत ही नील है आप समझिए। और यहां पर लॉन्ग टर्म के लिए ये यहां पर लोन दिया जाएगा, 35 ईयर्स तक का बताया गया था। अब यहां पर दोस्तों देखते हैं हुआ क्या है। तो यहां पर ये जो एनएचएस आरसीएल है जो इस पूरे काम को देखती है, उन्होंने एग्रीमेंट साइन किया है देश का सबसे बड़ा कॉन्ट्रैक्ट, इंफ्रास्ट्रक्चर कॉन्ट्रैक्ट। और ये जो पूरा प्रोजेक्ट है दोस्तों इसमें 47% का ये कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है। मैं आपको बताता हूं यहां पर एग्जैक्टली क्या हुआ है कि 237 किलोमीटर का जो लेंथ है वायाडक्ट का, यहां पर आप देख सकते हो इस पूरे मैप के अंदर कि ये जो वापी है, वापी से लेकर वडोदरा के बीच में ये जो पर्टिकुलर लाइन है इसका लेंथ है आपका 237 किलोमीटर। तो इसके लिए यहां पर ये कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है और इस कॉन्ट्रैक्ट का जो कॉस्ट है वो है 25,000 करोड़ रुपए। तो बेसिकली ये 237 किलोमीटर का जो लेंथ होगा इसमें क्या क्या किया जाएगा ध्यान रखना है। जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है वो होता है वायाडक्ट। वायाडक्ट क्या होता है बेसिकली आपने देखा होगा जो bullet train है वो जो चली चला करती है बेसिकली ज्यादातर ये हाई एलिवेटेड प्लेटफॉर्म पर इसको बनाया जाता है। तो आप देख सकते हो इस तरह का जो प्लेटफॉर्म हो गया, इसकी इंजीनियरिंग हो गई, इसका जो भी कंस्ट्रक्शन है, हर एक चीज यहां पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है 237 किलोमीटर का वो L&T के द्वारा बनाया जाएगा। इसके अलावा भी जो स्टेशंस हो गए, जो स्टेशंस होंगे रेलवे स्टेशंस, वो भी बनाए जाएंगे। यहां पर 14 रिवर क्रॉसिंग्स बनाई जाएंगी, बोला गया इस 237 किलोमीटर के लेंथ में। 42 रोड क्रॉसिंग होगा। इसके अलावा 6 रेलवे क्रॉसिंग हो गए, जिसमें एक माउंटेन टनल भी है 350 मीटर लेंथ का। तो काफी बड़ा प्रोजेक्ट है ये 25,000 करोड़ का। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि L&T को ही क्यों दिया गया, कौन कौन सी और कंपनी यहां पर शामिल थी बिडिंग प्रोसेस में। तो ध्यान रखिएगा, मार्च 15 2019 को इसका बिडिंग बुलाया गया था। ये जो 237 किलोमीटर का मैंने आपको लेंथ बताया, तो 2019 में ही इसकी बिडिंग कर दी गई थी। लेकिन यहां पर ऑफिशियल्स के द्वारा बताया गया आगे चलकर कोविड 19 वगैरह को देखते हुए चीजें डिले होती गई और फाइनली जाकर 23 सितंबर इसी साल 2 महीने पहले यहां पर टेक्निकल बिड खोला गया। आपको पता होना चाहिए एक टेक्निकल बिड होता है, दूसरा होता है फाइनेंशियल बिड। टेक्निकल बिड में यह देखा जाता है कि जिन जिन कंपनियों ने अप्लाई किया है उनमें से एक्चुअल में कौन इसको कर सकता है, किस कंपनी के अंदर क्षमता है उसको बनाने की, उसको टेक्निकल बिड कहते हैं। तो यहां पर टेक्निकल बिड 23 सितंबर में किया गया और इसमें दो और कंपनी शामिल थी। दो और कंपनी कौन है L&T के अलावा? एक है आपका जो टाटा प्रोजेक्ट का ज्वाइंट वेंचर है अलग अलग कंपनी के साथ, इसके अलावा एफकॉन्स इंफ्रास्ट्रक्चर, ये सबका ज्वाइंट वेंचर था। तो दो ये कंपनी हो गई और L&T हो गया। और फाइनली जाकर विद इन 1 मंथ जो टेक्निकल बिड ओपन किया गया था 23 सितंबर, उसके बाद जो भी प्रोसेस अपनाना था तो यहां पर फाइनेंशियल बिड देखा गया। टेक्निकल बिड में जो क्वालिफाई कर जाता है उसके बाद देखा जाता है कि कौन सबसे कम में यहां पर कम दाम पर ये जो पूरा प्रोजेक्ट है वो बना कर दे देगा। और इसमें L&T ने बोला कि करीब 24,985 करोड़, मतलब 25,000 करोड़ में ये जो 237 किलोमीटर का लाइन है वो हम बना के देंगे। तो बाकी दो कंपनी से सबसे कम दाम की बिडिंग L&T के द्वारा की गई और इसीलिए ये प्रोजेक्ट इनको दे दिया गया है। लेकिन दोस्तों इसमें आपको पता होना चाहिए जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है हमारे देश में, स्पेशली जो इंफ्रास्ट्रक्चर होते हैं, वो होता है लैंड एक्विजिशन। ये सबसे इंपॉर्टेंट, अक्सर जो प्रोजेक्ट्स हैं वो लैंड एक्विजिशन की वजह से डिले हो जाते हैं। तो यहां पर जो चेयरमैन है रेलवे बोर्ड के वीके यादव जी, उनका कहना है कि जो ओवरऑल जितना हमें लेंथ चाहिए, ये जो पूरा 500 किलोमीटर का प्रोजेक्ट है उसमें से 66% का जो लेंथ लैंड एक्विजिशन है वो हमने ऑलरेडी कर लिया है। स्पेशली गुजरात के अंदर ऑलमोस्ट ये कंप्लीट हो गया है। 86% गुजरात का जो हिस्सा है वो हमने यहां पर लैंड एक्विजिशन कर लिया है। महाराष्ट्र में जो प्रोजेक्ट है वो थोड़ा डिले चल रहा है, 22% ही यहां पर हो पाया है। इसके अलावा भी मैं आपको बता दूं दोस्तों कि L&T ने यहां पर ऑलरेडी 88 किलोमीटर का भी जो 7,000 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट है वो भी जीत लिया था। आप देख सकते हो वापी से लेकर ये वडोदरा मैंने आपको बताया 237 किलोमीटर का, ये अभी का जो जीता हुआ है L&T ने। इसके अलावा यहां पर वडोदरा से लेकर अहमदाबाद का जो डिस्टेंस है करीब 88 किलोमीटर का, ये कॉस्ट आएगा करीब 7,000 करोड़ के आसपास, जैसा कि आप देख सकते हो। ये वाला कॉन्ट्रैक्ट भी L&T को मिला है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। अब जहां तक बात आता है कि महाराष्ट्र के अंदर क्या होगा वापी से लेकर, तो आपको पता है कि यहां पर जो प्रोजेक्ट है उसको डिले कर दिया गया है। कहीं ना कहीं महाराष्ट्र सरकार इस समय शायद इंटरेस्ट नहीं दिखा रही है, इसलिए यहां पर बोला गया है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कि एक बार के लिए आप जो गुजरात वाला कॉरिडोर है उसको कंप्लीट कर लीजिए, हम आगे देखेंगे कि महाराष्ट्र में क्या करना है। लेकिन यहां पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज याद रखिएगा दोस्तों, जो 2022 का डेडलाइन था वो अब क्रॉस हो जाएगा दो साल के लिए एटलीस्ट, क्योंकि ये जो प्रोजेक्ट निकाला गया है, जो कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ है, इस कॉन्ट्रैक्ट में यहां पर क्लियरली मेंशन हुआ था कि जब भी ये कॉन्ट्रैक्ट साइन होगा, जब से ये इंप्लीमेंट किया जाएगा, उसको बनाने के लिए ये जो 237 किलोमीटर का लेंथ है इसको बनाने के लिए चार साल लगेंगे कम से कम। तो आज 2020 में ये कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ है, तो आप मान के चलिए कि 2024 तो मिनिमम लग ही जाएंगे, मिनिमम की बात कर रहा हूं, बाकी तो आपको पता ही हमारे देश में कि किस तरह से डिले होते हैं प्रोजेक्ट। लेट्स सी कि क्या ये वाला जो डेडलाइन है वो भी पूरा हो पाता है कि नहीं हो पाता है। जाने से पहले यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज आपको ये भी बता दूं, आपके मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर bullet train के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है कि क्या बेनिफिट्स वगैरह हैं, तो यहां पर इस तरह से आप चीजों को रिप्रेजेंट कर सकते हो कि इंफ्रास्ट्रक्चर ट्रांसफॉर्म हो जाएगा, ट्रैफिक कम होगा, मेक इन इंडिया को सपोर्ट मिलेगा, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को बूस्ट मिलेगा, जो टेक्नोलॉजी है वो हम अपग्रेड कर सकते हैं, बाकी जगह अप्लाई कर सकते हैं, इकोनॉमी को बूम मिलेगा, स्किल डेवलपमेंट को काफी फायदा होगा, इस तरह की चीजें हो सकती हैं। इनफैक्ट एनवायरमेंट के पर्सपेक्टिव से यहां पर अगर आप देखोगे तो पर किलोमीटर पर जितना एमिशन होता है कार्बन डाइऑक्साइड और बाकी गैसेस का, उसके हिसाब से आप देख सकते हैं प्लेन सबसे ज्यादा एमिट करता है एमिशन, ठीक है। उसके बाद आप देख पाओगे शिप हो गया, मोटर बाइक और इवन स्मॉल कार से भी कम, मतलब कि बहुत कम यहां पर एमिशन होता है पर किलोमीटर के हिसाब से अगर आप bullet train का काउंट करेंगे तो हर एक मामले में ये अच्छी बात है। इसके अलावा यहां पर एक और चीज है कि bullet train को चलाने के लिए आपको स्किल की आवश्यकता है, ऐसा नहीं है कि कोई भी पर्सन लेबर यहां पर आकर इसके ऊपर काम कर सकता है। इसके लिए एक स्पेशलाइज्ड एचएसआर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट का गठन किया गया है world class in Vadodara Gujarat के अंदर, ये आप यहां पर देख सकते हो, ताकि ये जो पूरा प्रोजेक्ट है Mumbai Ahmedabad high speed rail corridor यहां पर अच्छे से फंक्शनिंग इसकी हो सके। तो आई होप दोस्तों ये जो पूरा वीडियो था रिगार्डिंग L&T ने पच्चीस हजार करोड़ का प्रोजेक्ट जीता है, यहां पर सब कुछ आपको समझ में आ गया होगा। जाने से पहले मैं आपके लिए एक क्वेश्चन लेकर आया हूं, दो स्टेटमेंट है, क्या आप मुझे बता सकते हो कि दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? इसका जो राइट आंसर है दोस्तों मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से आप इसका राइट आंसर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं, आप स्टोरीज में जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.